अस्सलामुअलैकुम। इस दुआ के साथ कि आप सब बखैरियत हों, अल्लाह की ख़ास रहमतें, बरकतें और अनायतें आप सब पर मेहरबान हों। मेरी दिली दुआएं और नेक तमन्नाएं आप सब सुनने वालों के साथ हैं। आज कोई ख़ास मौका नहीं है जिस वजह से मैं इतनी तैयार हुई हूँ। बच्चों को लॉन्ग वीकेंड है, आज फ्राइडे, सैटरडे, संडे और मंडे तक बच्चों को छुट्टियाँ हैं और फिर ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे है बच्चों की स्ट्राइक है स्कूल में, क्लीनिंग लेडी, डिनर स्टाफ की और ऑफिस वर्कर की, तो स्कूल बंद रहेंगे। तो मतलब पूरा हफ्ता बच्चे घर पर रहेंगे, तो अपने आप को फ्रेश और एनर्जेटिक लुक देने के लिए <laughs> तैयार हुई हूँ ताकि पूरा हफ्ता इनको संभालने की सकत आ जाए। वैसे तो हम संभालते ही हैं, तो बस ऐसे ही हम फिक्रातन बोल देती हैं माएँ, वैसे बच्चों को माएँ ही संभालती हैं। तो आज के ब्लॉग में मैं क्या कर रही हूँ, आज मैं बनाने लगी हूँ जी आ, चिकन का सालन बनाऊंगी। तो चलें देखते हैं आज मैं क्या क्या आज के दिन की रूटीन में व्लॉग में मैं क्या क्या शामिल कर पाती हूँ।
मैंने चिकन फिलेट रात को फ्रीज़र से निकाल के रखी थी। तो चिकन फिलेट एक ऐसा मीट है कि समझ नहीं आती इसका पकाया क्या जाए। इसको सब्ज़ी में डाल लें, मेरा जी चाह रहा था गोभी में डालकर पकाऊं, तो बच्चे मर्ज़ी से ही गोभी के साथ खाते हैं, तो मैंने कहा चलो मैं इसकी ना चिकन हांडी ही बना लेती हूँ। ये मिनी चॉपर है जो कि टीमू से दुआ ने देखा, इसकी प्राइस काफ़ी कम थी, तो मुझे दिखाया उसने कि मामा ये किचन में यूज़ होने वाला है। तो मैंने कहा हाँ इसको बास्केट में डाल दो। तो अभी मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। थोड़े से ही मैंने इसमें गार्लिक क्लोव्स डाले हैं, तो देखें कितनी फाइनली जो है वो आ, कितने फाइन चॉप हो गए हैं। तो मुझे लगा ये काफ़ी यूज़फुल चीज़ है। ये दो साइज़ में थे, एक बड़े साइज़ का एक छोटे साइज़ का, तो मैंने ये छोटे साइज़ का मंगवाया है। यूज़फुल है, हैंडी है। चाय जो है वो मुझे कोई और बना कर दे तो मुझे बड़ी ही अच्छी लगती है, और कैसर माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चाय बनाते हैं। तो शॉपिंग करने गए थे, घर आए तो मैंने कहा मुझे ना थोड़ी सी चाय बना कर दें। सुबह जब हम जिम जाते हैं तो जिम से वापस आकर ना आई थिंक मुझे एक दो हफ्ते ही हो गए हैं मैं चाय पीने लग गई हूँ। इसी तरह ये देसी वाली चाय तो कैसर ही बना कर देते हैं, तो मुझे वैसे हम इतनी पीते नहीं हैं देसी चाय, तो वही आज छुट्टी भी थी तो वैसे क्रेविंग हो रही थी, तो मैंने फिर कैसर से कहा तो कैसर ने मेरे लिए चाय बनाई और देखते ही देखते देखें हांडी तैयार हो गई है। इसकी रेसिपी का link I button, description box या मैं आ, हाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स या आई बटन में या एंड स्क्रीन पर डाल दूँगी। आ, ये चैनल पर है इसकी रेसिपी।
ये जो चिकन का मैंने सालन बनाया है ना, इसमें आप यहाँ पर पास्ता भी डाल सकते हैं, इसके आप रोल बना सकते हैं, पराठा रोल, पीटा ब्रेड पॉकेट भी बना सकते हैं, तो डिफरेंट तरीके से ये खा सकते हैं। तो दुआ जो है ना उसको एक तो टीमू का शौक़ होता है, दूसरा ना ये मोबाइल पकड़ के फ़िल्म बनाती रहती है, तो पता नहीं क्यों इसको ना शौक़ है इन चीज़ों का, या मुझे देखकर इसको हुआ है, तो ज़रा मैं कैमरा ऑन करती हूँ तो मेरे पास ही आ जाती है। हालांकि बाकी बच्चों को ना इत, बाकी बच्चों को इतना होश नहीं होता, जैसे ये कह रहा है मेरी तरफ कैमरा मत करें। यहाँ पर मैं ओट flapjack बना रही हूँ। ये ओवन में बेक होंगे, बहुत ज़्यादा मज़े के बनते हैं। आ, यहाँ मेरे पास Almond, pecans और वॉलनट हैं, तीनों मिलाकर 100 ग्राम होंगे या तकरीबन ये आधा कप तो होगा ही। तो इनकी क्वांटिटी भी आपकी अपनी मर्ज़ी है। और ये देखें जो मैनुअल चॉपर है, मैं उसी में डालकर इनको चॉप कर रही हूँ। थोड़ा अड़ सा जाता था, ज़ाहिर बादाम है थोड़े हार्ड होते हैं, तो ज़रा इसको हिला लें तो मतलब थोड़ा शेक कर लें तो वो ब्लेड के साथ अगर कहीं फंस गया होगा Almond तो वो इजीली चॉप हो जाएगा। तो ये देखें इस तरह से Almond, pecans, वॉलनट जो हैं वो भी इसमें आसानी से देखें चॉप हो सकते हैं, काफ़ी यूज़फुल है ये। इसके लिए 200 ग्राम butter चाहिए। आप चाहें तो इसको कोकोनट ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको butter में ही बना रही हूँ। 200 ग्राम butter और 200 ग्राम रोल ओट और 100 ग्राम इसमें हमने डालनी है light brown sugar और 200 ग्राम ही ये हमने मेपल सिरप या हनी डालना है। अगर कप से मापेंगे तो आधा कप मेपल सिरप, आधा कप ही light brown sugar और 2 कप रोल ओट चाहिए। जो ड्राई नट्स मैंने इसमें डाले हैं वो आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं। इसमें आप रेज़न, एप्रीकोट ये वाली चीज़ें भी डाल डाल सकते हैं जो ड्राई फ्रूट हैं। तो मेरे बच्चे नहीं खाते तो वो फिर मैं नहीं डालती हूँ। चूँकि मेरे पास butter फ्रोज़न था तो उसको थोड़ा ज़रा मेल्ट होने में टाइम लगा, वरना butter जो मेपल सिरप है और जो light brown sugar है, इन तम तीनों चीज़ों को सॉस पैन में गर्म कर लेना है butter को मेल्ट होने तक, ताकि ये चीज़ें अच्छे से गर्म हो जाएं। जब तक ये तैयारी करनी है, ओवन को 160 डिग्री पर प्री हीट होने के लिए ऑन कर देना है। ये मैं पंपकिन सीड लिडल से लेकर आई थी। लिडल की बेकिंग की चीज़ें बहुत अच्छी हैं। मैं एसडा से लाई थी इस तरह के सीड, उसमें काफ़ी हमक थी, वो पूरा पैकेट मुझे फेंकना पड़ा। तो लिडल की इस तरह के सीड वगैरह जो हैं पहले मिक्स मिल जाते थे, अभी इंडिविजुअल पैकिंग में हैं। तो इस तरह के ओट बाइट बनानी हो तो ये काफ़ी यूज़फुल रहते हैं। और तकरीबन 2 टेबल स्पून तक मैंने डाले होंगे, आपकी मर्ज़ी है, इसमें आप सेसमी सीड भी डाल सकते हैं।
200 ग्राम या दो कप रोल ओट है और जो मैंने इंग्रेडिएंट्स पैन में डालकर चूल्हे पर गर्म किए थे वो रोल ओट में डाल देने हैं। और जो पिस, पिस्ते नहीं, बादाम, Almond और pecans जो मैंने चॉप किए थे वो डाल दिए हैं और इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। एट बाई एट मेरे पास ये ब्राउनी टिन है। इसमें बटर पेपर बिछाकर ये मिक्सचर इसमें डालकर स्पैचुला से अच्छे से फ्लैट कर देना है, लेवल पर कर देना है। और जो बटर पेपर साइडों से एक्स्ट्रा है वो मैं कट कर दूँगी, ज़रूरी नहीं है आप पूरा साइज़ का भी इसमें बटर पेपर बिछा सकते हैं। 160 डिग्री प्री हीटेड ओवन में प्री हीटेड ओवन में 35 मिनट का टाइमर लगा के मैंने इसको बेक किया था। 30 मिनट बाद चेक किया तो मुझे लगा इसको पाँच मिनट और देने चाहिए, तो बेहतर है पहले ही 35 मिनट का टाइमर लगा दें और इसको बेक होने दें। और ये देखें 35 मिनट के बाद किचन में ऐसी खुशबू थी जैसे किसी बेकरी की दुकान में खड़े होते हैं, इतनी ज़बरदस्त बटर की खुशबू थी। और ज़रा सा ये ठंडा होगा तो इसमें मार्क लगा देने हैं, जितने भी साइज़ इसके बनेंगे, मेरे ख्याल सोलह बने थे। तो क्योंकि ये ठंडा हो जाएगा फिर कट नहीं होगा। और जब ये बहुत अच्छे से ठंडा हो जाए, चूँकि बटर है ओवन में बेक हुआ है तो वो थोड़ा टाइम लगेगा उसको सेट होने में। जब अच्छे से ये सेट हो जाए तो फिर इसको हम डिश आउट करेंगे। तकरीबन दो से तीन मिनट बाद इसमें इस तरह से मार्क लगा देने हैं ताकि नाइफ थ्रू चली जाए। बेहतर है इसको बनाकर ओवरनाइट रख दें या फ्यू आवर छोड़ना पड़ेगा ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। तो हमने तो खैर इसकी जो एक रो है इसको पहले ही खा लिया क्योंकि ये इतनी मज़े की बनी है और जो चीज़ बच्चों को अच्छी लगती है वो तो सुपर डुपर हिट ही होती है, क्योंकि बच्चों के टेस्ट बड जो हैं वो बहुत रिज़र्व होते हैं। हम तो खैर कोई चीज़ ख़राब करने की गर्ज़ से भी खा लेते हैं कि रिज़्क ज़ाया ना हो, लेकिन बच्चे मर्ज़ी के मालिक होते हैं। बारिश के बाद धूप निकले तो हमारे घर में काम होता है रेनबो को ढूंढना। ये फ्राइड चिकन फार्म फ़ूड से लाते हैं तो ये अभी हमारी ड्यूटी ही बन गई है, ख़त्म हो जाए तो बड़ी ही कमी महसूस होती है क्योंकि बच्चे भी खा लेते हैं। ये वाला जो चिकन है ये चिकन फिलट है, फ्राइड चिकन फिलट है और इसके बर्गर बड़े अच्छे बनते हैं। इस तरह का फ्रोज़न जिंजर गार्लिक हरी मिर्चें जो हैं ये भी मिल जाती हैं फार्म फ़ूड से और अभी मैं यही लाती हूँ। ये काफ़ी इजी है, बहुत आसानी से आप इसे कुकिंग कर सकते हैं। तो ख़त्म हो गई थी तो मुझे लग रहा था पता नहीं क्या चीज़ ख़त्म हो गई है।
तो फ्राइज़ और चिकन फ़िश फिंगर फ्राइज़ और चिकन ख़त्म हो जाए तो ऐसा लगता है पता नहीं घर में क्या चीज़ ख़त्म हो गई है, क्योंकि बच्चों को आदत है, बच्चे शाम के खाने में ये चीज़ें हफ़्ते में दो तीन दफ़ा खा ही लेते हैं। तो ये जो चिकन फिलेट मैंने आपको पहले दिखाई, उसको इस तरह से फ्राई करके ना इस तरह फॉइल में लपेट कर पाँच दस मिनट छोड़ दें तो एक तो वो बहुत अच्छे से सेट हो जाती है, उसका फ्लेवर बहुत मज़े का हो जाता है। फिर उसके बर्गर बनाएं तो वो बहुत मज़े की बनती है। ये है फीकी ही, बहुत स्पाइसी नहीं है, लेकिन मुझे ये बहुत पसंद आई। ये व्लॉग अच्छा लगा है तो थम्स अप बटन ज़रूर प्रेस करें। मेरा चैनल देखते हैं तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। अपना और अपनों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।